बात करेंगे अब मनिहार की। फिल्म मनिहार rural culture पर बेस्ड एक मूवी है। इसमें ग्रामीण परंपराओं की अनोखी झलक देखने को मिलने वाली है। साथ ही इस मूवी में गांव के रहन-सहन के तमाम रंग भी दिखाई देंगे। कॉमेडी से भरपूर इस फिल्म का निर्देशन संजीव कुमार राजपूत के द्वारा किया गया है। ये मूवी 14 जून को सिनेमाघरों में रिलीज होने जा रही है। मूवी की स्टार कास्ट से बात की हमारी सहयोगी प्रीति नेगी ने, आपको सुनवाते हैं।
नमस्कार, bharat 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं प्रीति नेगी आपके साथ। तमाम फिल्में आती हैं जो आपके दिल को छू जाती हैं, लेकिन इसी बीच एक और ऐसी फिल्म आई है जो आपको आपके गांव की मिट्टी की याद दिला देगी, जो आपको उस खुशबू की याद दिला देगी, जो आपको वापस नब्बे के दशक में लेकर चलेगी। और इस फिल्म का नाम है मनिहार। इसी पर हम बात करेंगे क्योंकि आखिर मनिहार नाम को चुनने के पीछे की क्या कारण था, यही नाम क्यों चुना गया। पूरी स्टार कास्ट इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, पूरी टीम यहाँ पर मौजूद है। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
देखिए, मैं आपका तारुफ सबसे करवा दूं। इस वक्त बदरुल इस्लाम साहब हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका bharat 24 पर।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
इसके अलावा हमारे साथ रोशनी रस्तोगी हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you, thank you.
Mayank Shekhar जो कि प्रोड्यूसर हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you so much ma'am.
और साथ ही साथ संजीव कुमार जो कि डायरेक्टर हैं, आपका भी बहुत स्वागत है।
Thank you, thank you ma'am.
सबसे पहले तो आप ही के पास आते हुए बदरुल जी, मुझे एक बात बताइए, ये जो मनिहार है, आपने इस फिल्म में काम किया है और ट्रेलर में देख रही थी क्योंकि वो आ चुका है, काफ़ी ज़्यादा कॉमेडियन लगा, थ्रिल इसमें नज़र आया, लेकिन इसमें संघर्ष दिख रहा है, वो संघर्ष आपकी ज़िंदगी में क्या है, ये स्टोरी ज़रा बताएं।
और हास्य ज़रूर है थोड़ा-सा, लेकिन हमने गंभीर चीज़ों को, गंभीर बातों को थोड़ा हास्य करके दिखाया है। इस कहानी के अंदर हमने बहुत सारे सामाजिक मुद्दों को भी उठाया है। जैसे एक प्रथा है हमारे यहाँ जो विधवा हो जाती है औरतें, उनके साथ कैसा सलूक होता है। तो आज भी कहीं न कहीं कुछ गाँव में, कुछ बीहड़ गाँव में ये परंपरा चली आ रही है, तो उस तरफ थोड़ी रोशनी डाली है। फिर एक हमारे यहाँ एक, एक और नई चीज़ चल गई है कि भाई बिना कोर्स करे आप कुछ भी कर लेंगे, डॉक्टर बन जाएंगे, झोला छाप डॉक्टर बहुत हो गए हैं। तो एक आदमी को कैसे बता देते हैं वो झोला छाप के तू तो मर जाएगा, तेरा तो ये हो जाएगा, तेरी आंखें ख़राब हो जाएंगी। लेकिन वही मरीज़ जब किसी सरकारी डॉक्टर में, अच्छे डॉक्टर के पास जाता है तो कहता है नहीं आपका इलाज हो जाएगा।
जी।
तो ये जो कुंठाएँ हैं इनको बहुत टच करते हुए हमारी स्टोरी आगे बढ़ती है। जैसा कि आपने खुद ही बताया कि गांव की स्टोरी है, आपने प्रोमो ट्रेलर देखा इसका।
जी।
एक सीधे साधे आदमी की कहानी है मनिहार की, जो अपने परिवार को पाल रहा है, उसकी माँ है, उसके बाप हैं, और फिर उसकी ज़िंदगी में एक लड़की आती है सावित्री, उससे प्रेम होता है, लेकिन इसके साथ वो ट्रेजिडी होती है कि इसकी आंखें जो हैं शाम के बाद अ, बिल्कुल मतलब दिखना बंद हो जाता है, हल्का फुल्का सा दिखाई देता है, बहुत धुंधला सा।
जी। हम्म।
आ, फिर एक स्ट्रगल और आता है कि अब उस लड़की से शादी कैसे करे, क्योंकि सबको पता चल जाता है कि भाई अंधा है।
जी।
तो फिर आगे इसका स्ट्रगल और बढ़ता है, लेकिन लास्ट में ये अपने प्यार को पा लेता है।
लास्ट में तो अपने प्यार को पा लेता है, लेकिन क्या वो जो लव स्टोरी है उसमें आप ही सावित्री हैं?
जी हाँ, मैं ही सावित्री हूँ इस लव स्टोरी में।
तो अ, क्योंकि दिखना बंद हो जाता है शाम को, प्रॉब्लम्स हो रही हैं, तो ऐसे में अ, कितने चैलेंजेस आपके सामने रहे और जब आप ऐसा रोल प्ले कर रही थी तो आपके दिमाग में क्या-क्या आ रहा था?
आ, मेरे दिमाग में क्या-क्या, मतलब स्टोरी बहुत अच्छी है, हालांकि इनका स्ट्रगल था, आ, जो बल्लू बने थे बदरुल जी,
लेकिन उससे ज़्यादा होता है जो प्यार निभाता है साथ में उसका स्ट्रगल।
हाँ, क्योंकि मैं साथ दे रही हूँ उस फिल्म में, और जैसे होना चाहिए कि एक लड़की अगर किसी लड़के से जुड़ी है तो बीच मझधार में उसको नहीं छोड़ सकती है जब कोई वो परेशानी में है। तो जैसे सावित्री को पता है कि बल्लू की इसको प्रॉब्लम है, थोड़ा रतौंधी का प्रॉब्लम है, तो भी उसका वो साथ देती है, साथ निभाती है, लेकिन किसी के अगेंस्ट जाकर नहीं, सबको मिलाकर छुप छुपा के कहीं ना कहीं मोटिवेट करती कि नहीं तुम सब सब कुछ कर सकते हो और हमारी चीज़ें लाइफ में ठीक हो सकती हैं। तो एक प्यारी सी खूबसूरत सी लव स्टोरी है ये।
रोशनी, क्योंकि आप भी एक युवा हैं और जब हम युवाओं की बात करते हैं तो क्या आपको लगता है कि जब आपने ऐसा रोल प्ले किया तो देश के युवाओं को आप खींच पाएंगी, और जब आप ऐसा रोल प्ले कर रही थी तो आप उस वक्त कैसा फील कर रही थी?
आ, जी, मैं बताऊं आपको कि मुझे लगता है कि जो आजकल की युवा वर्ग हैं वो इससे ज़रूर प्रेरित होंगे, क्योंकि आजकल बहुत लाइफ चेंज हो चुकी है। हम सब अपने कल्चर को भूल चुके हैं कहीं ना कहीं। जितने भी यूथ है ना वो मेट्रो सिटी में है, तो वो उनको गांव के बारे में कुछ नहीं पता, हमारी कल्चर के बारे में नहीं पता, जहाँ से हम बिलोंग करते हैं। स्पेशली देखा जाए तो भारत हमारा एक गाँव था, तो वहाँ से उनको शायद नहीं पता है चीज़ें, लेकिन इस फिल्म के माध्यम से बहुत सारी चीज़ें उन्हें पता चलेंगी। जैसे इस फिल्म का टाइटल जो मनिहार क्या है, और दूसरी ये जो डिसीज़ होती है ये क्या होती है, बाकी छोटी-छोटी चीज़ें जो प्रथाएं हैं, कुप्रथाएं हैं, जो जिनके बारे में नहीं पता है, तो वो सारी चीज़ें पता होंगी। और रही बात इस, मुझे भी नहीं पता थी, इस फिल्म को करने के बाद मुझे काफ़ी चीज़ें पता चली कि भाई ऐसा भी होता है। तो मेरे लिए बड़ा अच्छा रहा ये कैरेक्टर और मैंने बहुत शिद्दत के साथ इस कैरेक्टर को निभाया है।
और जब आप ये बात बोल रही हैं ना कि बहुत शिद्दत के साथ इस कैरेक्टर को निभाया, तो आपके चेहरे पर नज़र भी आ रहा है। आ, मयंक, क्योंकि आप प्रोड्यूसर हैं, राइट, तो ज़रा मुझे बताइए कि क्या-क्या चैलेंजेस आपको फेस करने पड़े जब आप ये मूवी को प्रोड्यूस कर रहे थे और उस वक्त क्या लग रहा था आपको?
आ, वैसे तो ज़्यादा चैलेंजेस फेस नहीं करने पड़े, क्योंकि जितने भी हमारे एक्टर और डायरेक्टर थे, ऐसा कुछ नहीं था कि उनको वैनिटी वैन चाहिए या कुछ ऐसा कुछ चाहिए। दिक्कत क्या होता है कि कभी-कभी हम लोग स्टार के साथ करते हैं तो वैनिटी वैन नहीं है, खाना ठंडा हो गया इसके लिए, तो कभी ऐसा कुछ नहीं हम लोग को फील हुआ कि नखरे हैं उनके।
अच्छा।
सो सब इजी तरीके से होता होता रहा और हमारे यूपी गवर्नमेंट की तरफ से भी काफ़ी सपोर्ट मिलता रहा। कोई भी अगर हमें परमिशन चाहिए होती तो तुरंत हम लोग को हर चीज़ प्रोवाइड हो जाती थी।
तो सारी चीज़ें तुरंत प्रोवाइड हो जाती थी। यूपी गवर्नमेंट की तरफ से भी बहुत सपोर्ट रहा है और ये बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि सरकार की भी ये कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा इसको आगे बढ़ाया जा सके। अच्छा संजीव जी, मुझे एक बात बताइए, क्योंकि आप डायरेक्टर हैं, राइट? आपने इस पूरी मूवी को डायरेक्ट किया है। अ, अगर बात मैं सबसे पहले मनिहार की बात करूं, जिस नाम का जिक्र मैंने किया, क्या लगता है कि यही नाम क्यों चुना गया? और दूसरा सवाल मेरा आपसे, क्या आपको लगता है कि आज के युवा को ये मूवी ज़रूर देखनी चाहिए?
डेफिनेटली देखना चाहिए। और सबसे पहले तो मैं नाम के लिए बोलता हूँ कि नाम यही क्यों चुना, क्योंकि क्या होता है कि प्रोड्यूसर की तरफ से एक बोर्ड आता है कि यार आपको रूरल Based फिल्म बनानी है या फिर आपको अर्बन बनाना है या फिर मास फिल्म बनानी है।
हम्म।
तो जब मेरे को जब ये ऑफ़र आया कि यार आपको रूरल Based फिल्म करना है, कुछ रूरल बनाना है, तो मेरे पास बहुत सारे मल्टी कॉन्सेप्ट्स थे। एंड फाइनली मेरे को वन एक कोई कॉन्सेप्ट उसमें से फाइनलाइज करना था कि क्या बेस्ट टू बेस्ट हो सकता है जैसे हम लोग लेके जा सके, क्योंकि गांव के ऊपर, विलेजेस के ऊपर बहुत सारे कॉन्सेप्ट आए भी हैं और अभी रिसेंटली भी काफ़ी प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। तो इसमें मनिहार को लेकर के, क्योंकि मैं पहले से ही बहुत जो है गांव से जुड़ा हुआ इंसान हूँ। जब मैं पाँच छः साल का था तो हम गांव में रहते थे, तो गांव में कुछ मनिहार जैसे बोल सकते हैं कि जो लोग होते हैं मनिहार, जो चूड़ियाँ और बिंदियाँ बेचने के लिए आते हैं, क्योंकि पहले गांव में सोर्सेस नहीं होते थे, लोग नहीं जा सकते थे बाहर, स्पेशली लेडीज़, क्योंकि वो रिस्ट्रिक्टेड रहती थी कि यार बाहर आप नहीं जा सकते, बाज़ार दूर हुआ करते थे, मार्केट दूर हुआ करते थे, तो वो उनकी सहूलियत के लिए जो लेडीज़ों की जो माता बहनों का जो ज़रूरत का सामान होता था, चूड़ियाँ बिंदियाँ ये सब, तो वो डोर टू डोर जो है मनिहार बेचने आया करते थे।
हम्म। हम्म।
और वो बहुत ही फंटेस्टिक करेक्टर होता था। बचपन से वो जो अगर मेरे जहन में छपा हुआ है तो मतलब प्रिंट हो गया कि यार वो कैसा होता था देखने में, तो वो गाँव के लिए मुझे सबसे बेस्ट सूटेबल वो लगा। एंड then we decided कि यार क्यों ना हम लोग इसके ऊपर फिल्म बनाएं और इसी को अपना फिल्म का हीरो बना दिया जाए।
हम्म।
और उसी तरीके से उसके चलते चलते धीरे धीरे हम लोगों ने स्टोरी,
जैसे बदरुल जी बता भी रहे थे कि क्योंकि शाम की अगर बात करें, जब मूवी को आप लोग शूट करते थे तो क्या-क्या चैलेंजेस उस वक्त भी सामने आते थे?
क्योंकि गांव में हम लोगों ने शूटिंग की है स्पेशली, गांव मतलब बहुत टिपिकल गांव था जहां आज भी लाइट नहीं है, वहां वैनिटी नहीं पहुंच सकती, वहां पर बहुत अच्छे होटल्स नहीं हैं। तो हम लोगों के सामने चैलेंजेस तो बहुत बहुत सारे थे, बट क्या ना एक्टर्स इतने कोऑपरेटिव थे, हमारी यूनिट, हमारे जो टेक्निकल टीम थी वो इतनी इतना अच्छे सहूलियत तरीके से उन्होंने किया कि सर हम लोगों को करना है, और सब लोगों ने बहुत अच्छा किया। बदरुल जी ने, पंकज जी ने, रोशनी और भी जो एहसान कुरैशी वगैरह जो भी हमारी स्टार कास्ट थी, सब लोगों ने बहुत शिद्दत से काम किया। और सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि हम लोगों ने एक चैलेंज जो है पूरा किया कि हम लोगों का चैलेंज ये था कि इंडिया का हम सबसे शॉर्टेस्ट टाइम के अंदर, सबसे लेस टाइम के अंदर हम लोग जो है फिल्म बनाएंगे, जो कि ड्यूरेशन हमारा फीचर फिल्म ही रहेगा, पूरा फीचर फिल्म फीचर लुक रहेगा। और बट क्या है कि हम लोगों को वो सबसे कम टाइम में फिल्म बना के निकालनी है।
हम्म।
तो we made a record कि हम लोगों ने केवल 11 दिन में, ओनली 11 डेज के अंदर फीचर फिल्म 2 आवर्स लेंथ की पूरी फीचर फिल्म हम लोगों ने बनाई है, जो हमारे लिए, हमारी यूनिट के लिए, हमारे प्रोडक्शन के लिए एक गर्व की बात है।
वाह। बिल्कुल, और साथ ही साथ बहुत बड़ी अचीवमेंट भी है।
रोशनी, क्योंकि देखिए हम बात कर रहे हैं, जब युवाओं की भी बात कर रहे हैं, महिलाओं की बात कर रहे हैं, आपने जो किरदार इसमें निभाया है, आपको ये लगता है कि ऐसी मूवीज़ की ज़रूरत है? वो इसीलिए क्योंकि जब हम अभी ऑफ कैमरा हम बात भी कर रहे थे, हम जेंजीज का यहाँ पर जिक्र कर रहे थे, क्योंकि उनको नहीं पता होगा कि मनिहार क्या है और इसका मतलब क्या है, तो क्या लगता है कि ऐसी चीज़ों से उनको भी उस नब्बे के दशक की एक बार झलकी ज़रूर नज़र आएगी?
बिल्कुल ज़रूर नज़र आएगी उनको ये झलकी और पता भी होना चाहिए, जो आज की यूथ है ना उनको पता होना चाहिए कि हमारे नाइन्टीज़ एटीज़ में क्या होता था, कैसे लोग चीज़ें लेते थे या मनिहार क्या था, और भी बहुत सारी चीज़ें होंगी जो मुझे अभी नहीं पता है, हालांकि अभी मनिहार के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो यूथ को पता होना चाहिए क्योंकि वो हमारा कल्चर है, हम इंडियंस हैं और हम हम गांव से बिलोंग करते हैं, हमारा भारत देश जो है, तो उस हिसाब से यूथ को तो पता ही होना चाहिए कि भाई ये होता क्या है, गांव कैसा होता है, गांव के लोग कैसे होते हैं और वहाँ पे चीज़ें क्या होती हैं। पहले तो सामान के बदले I think सामान दिया जाता था, पैसे नहीं चलते थे, तो वो सब चीज़ों का नॉलेज होनी चाहिए जो हमारा अधिकार है, जो हमें पता होना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल। देखिए, ये पता होना चाहिए सारी चीज़ें, क्योंकि जब हम जिक्र करते हैं आज के युवा की तो उनको बहुत सारी चीज़ें नहीं पता होती हैं। अच्छा बदरुल जी, मुझे एक चीज़ और बताइए आप, क्योंकि हम लगातार क्योंकि चर्चा कर रहे हैं, अब सोशल मीडिया का ज़माना है और हम जब बात करते हैं कि भाई आजकल के युवा कनेक्टेड रहने चाहिए, फ़ोन से तो बहुत कनेक्टेड रहते हैं, तो ऐसे में लगता है कि जब आपकी मूवी आ रही है उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्यार मिलेगा, रिस्पॉन्स मिलेगा, क्योंकि जो एक उम्मीदें होती हैं देश के लोगों की, ख़ास तौर पर युवाओं का मैं जिक्र करूँगी, तो उनकी उम्मीदें पूरी होंगी इस मूवी में?
जी। जी। हुँ। <clears throat> बिल्कुल अ, म- एकदम कंप्लीट हो जाएंगी, क्योंकि कोई भी फिल्म हो वो कुछ ना कुछ कह के जाती है, उसमें मैसेज होता है। तो हमारी इस फिल्म में युवाओं के लिए भी मैसेज है, अ, जो बच्चे हैं छोटे उनके लिए भी है, बड़ों के लिए भी है, पूरे समाज के लिए इसमें कहीं ना कहीं मैसेज है।
हम्म,
और सोशल मीडिया क्योंकि इस वक्त बहुत मायने रखता है और कहीं ना कहीं देखिए जैसे फेसबुक आया है, इंस्टाग्राम आया है, तो ये आने से फ़ायदे भी हुए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जैसे रोशनी जी कह रही थी कि हम अपने अतीत को भूलते जा रहे हैं, जो हमारी संस्कृति है हम उसको भूल रहे हैं।
जी।
तो शायद इस फिल्म के ज़रिए, फिल्म का ज़रिया तो वही बनेगा फेसबुक और इंस्टाग्राम, तो हाँ, तो उन्हीं लोगों को जो इस्तेमाल करते हैं इस फिल्म के ज़रिए थोड़ा सा मैसेज दे सकें कि हमारी संस्कृति ये है।
हम्म, बिल्कुल, ये प्लेटफॉर्म राइट, पूरी कोशिश है। और क्यों अच्छा, अगर मैं ये बात करूँ, मूवी रिलीज़ कब हो रही है?
ये हो रही है 14 जून को। जी हाँ।
14 जून को। तो कुछ कहना चाहेंगे आप अपने तमाम दर्शकों से?
बस यही कहेंगे कि आप आइए, अपने परिवार के साथ आइए, मोहल्ले के साथ आइए, शहर के साथ आइए और हमारी फिल्म देखिए, क्योंकि एक पारिवारिक फिल्म है तो सब देख सकते हैं।
रोशनी, आप भी कुछ मैसेज देना चाहेंगी?
अ, जी बिल्कुल, मैं देना चाहूँगी कि अ, आप लोग आइए, बहुत प्यारी मूवी है, आप लोगों से बहुत कनेक्ट करेगी ये मूवी। आपको ऐसा लगेगा कि मैं खुद हूँ, बल्लू वो मैं हूँ, सावित्री मैं हूँ, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आप लोग इस मूवी से अपने आप को कनेक्ट करेंगे और 14 जून को ज़रूर देखिए हमारी मूवी, क्योंकि सबकी बहुत मेहनत है और अ, मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों को ये मूवी बहुत पसंद आएगी। पूरी फैमिली, अपने बच्चों को, बुज़ुर्गों को, जवान जितने भी यंग हैं वो सारे लोग आएँ और मेरी मूवी को देखें और एंजॉय करें। Thank you.
इसी के साथ आप सभी को मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस और ये उम्मीद करते हुए कि आपकी इस फिल्म को जनता का बहुत प्यार मिले, युवाओं का साथ मिले और सुपरहिट हो ये मूवी और साथ ही साथ जो भी आपकी उम्मीदें हैं वो पूरी हो। इसी के साथ आप मनिहार ज़रूर देखिएगा, नाम हटके है, अलग है और इसी के साथ आपको एक सामाजिक संदेश भी इस मूवी के जरिए मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का Bharat 24 पर जुड़ने के लिए।
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.